काशी विश्वनाथ परिसर में ही आपको सबसे पहले हम लेकर आते हैं। नंदी जी यहाँ विराजमान साढ़े तीन सौ से अधिक वर्षों से अपने महादेव की प्रतीक्षा करते हुए, और ये जो तस्वीर है इससे ज्यादा संकेत और कहीं आ नहीं सकते हैं, जहाँ पर एक, एक ग्रिल के जरिए एक जंगले के सामने वो देख रहे हैं महादेव की ओर, और इसीलिए वो पूरे तर्क हमारे सामने आते हैं कि नंदी जी उस ओर देख रहे हैं तो किसे ताक रहे हैं। तो अब यहाँ से हम आपको उस ओर लेकर गए थे, लेकिन अब थोड़ा सा और आगे जाएँगे, क्योंकि वजू खाने की जो तस्वीरें सामने आई उसके बाद बहुत सारी बातें कही गई, बहुत सारी बातें सामने आई कि क्या हो सकता है वजू खाने में पानी निकालने के बाद जो कुछ नजर आया वो क्या है। तो नंदी जी के जिस ओर वो देख रहे हैं, जिस ओर वो ताक रहे हैं, उसी ओर जाने से हम उस हिस्से में पहुंचेंगे। तो एक तरफ है मंदिर का हिस्सा और दूसरी तरफ है मस्जिद का हिस्सा। किसी भी मस्जिद में नमाज पढ़ने से पहले वजू खाने की एक जो जरूरत होती है वो क्यों होती है? इस तरह से पानी भरा रहता है या फिर कई जगह नलों का इस्तेमाल होता है। यहाँ gyanvapi masjid में इस तरह की एक वजू खाने का प्रयोग होता है जहाँ पर उसी पानी से पैर हाथ धोए जाते हैं नमाज पढ़ने से पहले, कुल्ला किया जाता है, साफ सफाई की जाती है और तब जाकर नमाज पढ़ने जाते हैं। तो अब ये जांचना था कि क्या वजू खाने में किसी तरह की कोई आकृति, कलाकृति, कोई मूर्ति हो सकती है। कहा गया कि आप वजू खाने को खाली कर दें, यानी जो पानी इसमें भरा हुआ था उस पानी को उसमें से हटा देना था। देखिए इसी तरीके से धीरे धीरे करके पानी का स्तर नीचे जाता गया और जैसे जैसे पानी का स्तर नीचे गया वैसे वैसे नजर आया कि बीच में तो कोई आकृति है और वो आकृति जो है वो शिवलिंग के रूप में प्रतीत हो रही है। हम इससे पहले कि आगे बढ़कर आपको विस्तार से दिखाएँ कि किस तरह की आकृति रही, कैसे उसके मुख पर कुछ ऐसा लगा रहा कि मुस्लिम पक्ष ये कहता रहा कि वहाँ पर तो फव्वारा है और हिंदू पक्ष ने कहा कि नहीं ये तो महादेव मिल गए। उससे पहले जो इस सर्वे टीम का हिस्सा थे उनकी एक बात आपको सुनाते हैं।
एक फीट पानी वजू खाना से खाली होते ही और जो गोल सा रहा उसमें शिवलिंग उभर कर आ गया, जिसका और फिर विशेषज्ञ को बुलाया गया। पूरे सफाई होने के बाद काला शिवलिंग एक ही पत्थर का बना हुआ, और उन्होंने घोषित किया कि यह एक पत्थर का बना हुआ है, यह शिवलिंग ही हो सकता है, शिवलिंग ही है।
किसने घोषित किया?
जो सरकारी विभाग से आए। और फिर उन पर आप देख रहे होंगे कि एक धन का चिन्ह है, दो ईंटों के माध्यम से जोड़ करके ये है कि ये फव्वारा है। तो हम लोग अगर फव्वारा देखो चालू करिए।
हाँ, मुस्लिम साइड तो कह रहा है फवारा है।
हाँ, वो कहे फव्वारा है, हम कहे कि आज भी फव्वारा चालू करके दिखा दें।
नहीं चालू होगा चूंकि फव्वारा है ही नहीं। तो फिर विशाल सिंह जी स्वयं जो है गए, वहां झाड़ू की सीख सीख ले आए, उसके अंदर डाले, मात्र छह इंच का छेद था। तो फिर उसका फोटोग्राफी करने के कारण उसमें जो है रोशनी डाली गई, ये लगा कि मात्र छह इंच का ही है, यह फव्वारा हो नहीं सकता है। और जिस समय यह निर्णय लिया जाता था तो ज्ञानवापी इंतजामिया जो है मसाजिद कमेटी के लोग थे, ऐसा नहीं कि नहीं थे, उन सबके सहमति से, निर्णयों से यह सब तय हुआ।
नहीं तो आपने कहा कैमरा से डाला गया तो क्या कैमरे से को उसके ऊपर फ्रंट साइड पे करके नीचे देखा गया?
हाँ, नीचे देखा गया। दूसरी चीज, फिर हम लोग ये डॉक्टर विलियम अल्टेकर की पुस्तक थी, उसमें यह लिखा था कि शिवलिंग सौ फीट का हो सकता है। तो हम लोग मुस्लिम पक्ष के लोगों से पूछे, विशाल सिंह जी भी पूछे कि क्या इसके जाने का इधर मार्ग है, और विष्णु शंकर जैन जी भी वहां उपस्थित थे, तो कहे हाँ इधर है। फिर सीढ़ी के मार्ग से नीचे उतरे तो देखे कि उसको दीवार से चारों तरफ से उसको चिनाई की गई थी। हम लोगों की पूरी पल कल्पना है कि यह विशाल शिवलिंग नीचे तक आया हुआ है और नीचे माँ अर्घा, जिसे माँ पार्वती का अर्घा है। और अगला वाद जो अगला जो जांच कमीशन हम लोग आए, आएगा तो उसमें हम लोग इसकी मांग करेंगे।
तो वजू खाने को खाली कराया गया, पानी वहां से पूरा बाहर निकाला गया, उसके बाद सामने आया ये हिस्सा। अब ये हिस्सा क्या है? मुस्लिम पक्ष कहता है कि आप इसे ध्यान से देखिए, ये तो एक फव्वारा है, फाउंटेन, वहां से पानी निकलता है और तभी वजू खाने में पानी की सप्लाई रहती है। अगर आप इसका ऊपर का हिस्सा देखते हैं ना, तो वहां पर आपको नजर आएगी कुछ दरारें, और मुस्लिम पक्ष का कहना है कि एक फव्वारा इसी तरह का होता है, उसकी संरचना ऐसी होती है, वहीं से जल की निकासी होती है। लेकिन हिंदू पक्ष कहता है कि आप इसका पूरा संपूर्ण ढांचा तो देखिए, जहां तक की तस्वीरें आ रही हैं वो यही है, और इसमें अगर आप देखेंगे तो आपको शिवलिंग का आकार इसमें नजर आएगा। शिवलिंग का आकार नजर आता है, पर ऊपर अब वो दरारें कैसी हैं? तो हिंदू पक्ष में एक पक्ष ये कहता है कि वो इसीलिए है क्योंकि उसे खंडित करने का प्रयास है। लेकिन एक दूसरी चीज भी कही जाती है, वो ये कि जब इसमें से जल निकला नहीं, जब ऑन करने के लिए कहा गया कि फव्वारा है तो इसे चलाकर दिखाइए, तो ये ऑन नहीं हुआ, इसमें से पानी निकला नहीं। दूसरी चीज कि इसमें जब एक लकड़ी डालकर देखने का प्रयास हुआ तो बहुत ज्यादा नीचे तक वो लकड़ी गई नहीं। अब क्यों नहीं गई, इसको लेकर सवाल उठ रहे हैं। अदालतों को भी यही जांचना है। लेकिन कुल मिलाकर सामने अगर ये आकृति है तो अब इसको लेकर बहस हो रही है। बहस ये कि ये साक्षात महादेव है, ये शिवलिंग है, या फिर मुस्लिम पक्ष के दावे के अनुसार ये फव्वारा है। तो हम दो खास मेहमानों को अपने साथ इस चर्चा में जोड़कर इसके तर्क जानने की कोशिश करते हैं। और चर्चा के लिए हम सीधे आपको अपने दो जो विशिष्ट अतिथि हैं हमारे साथ यहां पर, उनके पास लेकर आते हैं। स्वामी दीपांकर हमारे साथ हैं, बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
और साजिद रशीदी जी हैं जो कि president all India Imam association के हैं। क्योंकि कहते हैं ना कि आस्था के आगे सब कुछ परास्त हो जाता है। अब यहां पर अगर हम वजू खाने के भीतर शिवलिंग देख रहे हैं या फिर एक जिसे फाउंटेन कहा जा रहा है, फव्वारा कहा जा रहा है, तो तर्कों के हिसाब से ही पूछ लेते हैं स्वामी दीपांकर, शिवलिंग है या फव्वारा है? दो दिन आप बिताकर भी आए हैं काशी में।
मैं सहमत हूं, समझता हूं, पर मैं ये भी जानता हूं कि जटा से ही गंगा निकलती है। आप उसे फाउंटेन कह रहे हैं तो ये नाउ चॉइस इज योर्स.
हाँ,
पर आप समझिए कि 100 करोड़ से अधिक लोग जिसको अपना आराध्य मानते हो, आप उसे फाउंटेन कह रहे हैं। पर मैं ये नहीं समझ पाता हूं कि ये सब चीजें जब महादेव की या राम की बारी आती है तभी क्यों होती हैं। कोई कमरा नंबर पूछता था, आज फाउंटेन बताया जा रहा है। आप मत सम्मान कीजिए, अपमान करने का आपको अधिकार किसने दिया?
आपको लग रहा है जानबूझकर हो रहा है,
यह दिख रहा है।
फव्वारा या शिवलिंग?
देखिए, ये कोई नई चीज नहीं है।
हम्म,
मैं आपको हिंदुस्तान की सैकड़ों हजारों लाखों मस्जिदों में दिखा सकता हूं जहां वज़ी खाने में फव्वारा है।
जहां वजू खाने में फव्वारा है। हम्म,
ये कोई नई चीज नहीं है, या, या कोई ऐसा नहीं है कि जानबूझकर इसको बताया जा रहा है कि ये फव्वारा है। जिस मस्जिद में हौज होती है पानी के वजू करने के लिए, वहां फव्वारा फाउंटेन होना जरूरी है, क्योंकि उसको पानी भरने के लिए ये चीजें होती हैं।
हम्म,
होता क्या है कि कुछ, अ, कई जगहों पर ऐसा है कि वो बिल्कुल इस्तेमाल में है और पानी निकलता है उसमें से। कई जगहों पर ऐसा भी है कि उस फव्वारे से काम नहीं चल रहा है तो लोगों ने बोरिंग करा ली है, अब वो बोरिंग का पानी डायरेक्ट गिर रहा है, फव्वारा जो है काम नहीं कर रहा है। तो यहाँ सिचुएशन वही है। दूसरे मैं आपको बता देता हूं, ये पहली मंजिल पर है, ये पहली में इसके नी-, इसके नीचे जो है, अ, तहखाना है।
हाँ, हाँ,
तो तहखाने के ऊपर पहली मंजिल पर छत पर तो शिवलिंग नहीं हो सकता।
हम्म, नहीं पर नहीं नहीं मतलब ऐसा, ऐसा नहीं है,
शिवलिंग तो जमीन, जमीन में होता है। शिवलिंग तो जमीन में, जमीन नहीं, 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 जो मान्यता है, मैं मान्यता के अनुसार बता रहा हूं, छत पर शिवलिंग नहीं रखा जाता फर्स्ट फ्लोर पर।
पर मान्य ठीक है, हाँ हाँ
ये, ये छत पर है फाउंटेन जिसको हम बता रहे हैं, वजू खाना छत पर है
ठीक है। नहीं देखिए, वजूखाने वाली जो बात कर रहे हैं उससे मैं सहमत हूं कि ठीक है, वजूखाना में फव्वारा होता है। कई सारे ऐसे मस्जिद हैं जहां पर आप देखेंगे कि वहां पर फव्वारा है।
जी।
पर स्वामी दीपांकर, एक चीज आप समझाइए, मुझे लगता है कि सर भी ये समझना चाहेंगे कि लोग सोच रहे हैं कि अगर शिवलिंग है तो उसे तो काशी विश्वनाथ के भीतर होना चाहिए था। तो एक तो शिवलिंग की ये मान्यता कहां से आ गई कि शिवलिंग वहां पर नहीं है बल्कि उसे ढूंढा जा रहा है? क्या ये विश्वेश्वर की तलाश हम कर रहे थे, क्या हम काशी विश्वनाथ की तलाश कर रहे थे? और वो जो फर्स्ट फ्लोर वाली बात कर रहे हैं उसे भी समझाइए।
बहुत सहजता से समझाता हूं। जो वर्तमान पूजा होती है वो अहिल्याबाई होलकर ने उसकी स्थापना कराई थी।
हम्म,
जिस विश्वेश्वर को ढूंढ रहे थे इसके नीचे तहखाना है, बिल्कुल सही कहा, मगर वो अब तक खुला नहीं है।
हम्म।
जब खोलिएगा और दिखेगा कि ये जू का तू शिवलिंग ही है, तब क्या कहिएगा?
यही एक कमरा है जो नहीं खुला है, जिसे कह रहे हैं कि ये ऊपर नहीं बल्कि नीचे तक जा रहा होगा।
ये अभी तक नहीं खुला है, ये अभी तक खुला नहीं है। इसके आगे एक वॉल है जिसके आगे बहुत सारे बांस, बल्ली और बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो अड़ी हुई हैं।
हाँ,
उसके लिए भी आज कोर्ट में कहा गया है कुछ वकीलों की तरफ से कि ये कक्ष भी खोलने का हमें इजाजत दिया जाए।
पर स्वामी जी ये चीज बताइए कि आकार शिवलिंग का जरूर नजर आता है, लेकिन ऊपर कुछ ऐसे आ,
ये सीमेंट टाइप आप समझते हैं, जैसे पीओपी टाइप या सीमेंट टाइप होता है, आप उसको किसी तरीके से सजा लीजिए।
हम्म हम्म
देखिए तीन सौ तिरपन साल की प्रतीक्षा नंदी की और अनंत वर्षों की तपस्या सनातन की।
हम्म हम्म
अगर ये विश्वेश्वर है जो कि हमारा दिल कहता है, अगर इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि सामने व्यक्ति ये कह रहे हैं कि मुझे इस पर डाउट है, मगर मेरा दिल कहता है मुझे इस पर कोई डाउट नहीं। और जब वो तहखाना खुलेगा तो आप इसकी लंबाई चौड़ाई नाप पाएंगे।
साजिद रशीदी साहब, जो एक चीज कही जा रही है वो ये कि कहा गया कि फव्वारा चालू करो, अगर फव्वारा है तो फव्वारा चालू नहीं हुआ। दूसरी चीज जब कहा गया कि एक पतली सी डंडी डालकर देखने की कोशिश हुई तो बहुत ज्यादा नीचे गया नहीं। तो इन चीजों का क्या तर्क होगा फिर?
देखिए, मैं फिर कह रहा हूं आपसे, नीचे डंडी गई नहीं, चूंकि ये तीन साढ़े तीन फीट का होता है, हौज की ज्यादा से ज्यादा ऊंचाई चार फीट होती है और ये फव्वारा तीन साढ़े तीन फीट का होता है।
हाँ। हाँ,
लेकिन कई चैनलों ने कल से अब तक किसी ने बारह फीट बताया है, किसी ने आठ फीट बताया है, किसी ने नौ फीट बताया है।
उसकी परिधि हालांकि बता रहे थे जी।
मैं उस पर नहीं जा, हाँ मैं उस पर नहीं जाना चाहता। आपने कहा डंडी डालकर देखी गई, लेकिन वो ज्यादा दूर तक नहीं गई, चूंकि इसकी इसकी जगह ही इतनी है जितनी जगह में वो डंडी जा सकती थी। नंबर एक। दूसरे मैं ये कहना चाहता हूं, देखिए कोर्ट ने, supreme court ने उस चीज को जब इन्होंने उन्नीस सौ उनचास में मूर्तियां रखी और उसको कहा कि प्रकट हो गई थी, आज शिवलिंग भी प्रकट हो रहा है अयोध्या के लिए, तो कोर्ट, supreme court ने उसको बाकायदा नकारा कि नहीं, मूर्तियां प्रकट नहीं होती, वो इनलीगल रखी गई थी।
अयोध्या के लिए आप कह रहे हैं? हाँ जी।
तो यहां भी शिवलिंग का प्रकट होना ये आश्चर्यजनक है, और वो भी वजू खाने के अंदर, वो भी वजू खाने के अंदर।
निसंदेह, निसंदेह आश्चर्य है आपके लिए, मेरे लिए शाश्वतता है, और जो शाश्वतता है मैं उसे प्रतीत और महसूस दोनों करता हूं। प्रतीक्षा रही परंतु प्रतीक्षा नहीं रहेगी।
पर आपको नहीं लग रहा है कि ऊपर से उसे खंडित किया गया है अगर वो शिवलिंग?
सहमत हूं, खंडित किया जा सकता है, खंडित किया लग भी रहा है, मगर मैं ये इतना तो मैं श्वेता जी जानता हूं कि क्या शिवलिंग है और कैसा शिवलिंग दिखता है।
हाँ
आप ऊपर से उसके सीमेंट का एक टुकड़ा रख दिया जाए।
एक चीज, एक चीज और, एक चीज और बता दूं मैं आपको। देखिए, आप इसका ऊपर का आकार देखिए, जहां भी ये फाउंटेन होता है वहां इसके ऊपर में एक छतरी टाइप बनाते हैं जो ऊपर से रखी जाती है।
हाँ, हम्म
ये जो कटा हुआ हिस्सा ऊपर का आप देख रहे हैं, इसके ऊपर वो छतरी टाइप होती है।
हम्म
अक्सर जगहों पर जहां फाउंटेन चालू है वहां आप जाकर देखिए एक छतरी टाइप होगी ताकि पानी जो है चारों तरफ गिरता रहे।
ये चूँकि चालू नहीं था तो वो छतरी टूट गई होगी किसी वजह से, चूँकि इसका रखरखाव सही नहीं रखा गया।
अच्छा, एक एक ईमानदारी से मैं आपकी एक निजी राय निजी राय पूछ जी, अगर मैं एक निजी राय आपकी पूछ रही हूं, देखिए अभी तो supreme court ने भी अपनी तरफ से कई टिप्पणियां की हैं, लेकिन अगर वाकई जो स्वामी दीपांकर भी कह रहे हैं और बाकी दावा कर रहे हैं कि नीचे के हिस्से तक उस शिवलिंग का आकार जाएगा, अगर वाकई ये साबित होता ही है कि शिवलिंग है, तब आपका मन क्या कहेगा?
शिवलिंग का आकार, शिवलिंग का आकार ऐसा नहीं हो सकता जैसा ये ऊपर से है। जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी। जी। देखिए, मैं मैं तो इस बात को कहता हूं चूंकि मुझे हिस्ट्री के तथ्य पता है।
जी।
ये लोग कहते हैं जैसे बाबरी मस्जिद के लिए कहा गया था कि मंदिर तोड़कर मस्जिद बनी, supreme court ने साफ कर दिया।
हम्म
यहां भी ये कहा जा रहा है कि औरंगजेब ने मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई, लेकिन तथ्य क्या है कि ये मस्जिद जलालुद्दीन अकबर से भी पहले है, उसके भी पहले बनी हुई है।
पर वो तो बादशाही फरमान भी था ना जिस जी
और औरंगजेब ने, सुने, औरंगजेब ने औरंगजेब ने इसकी तामीर नौ, तामीर नौ रिनोवेशन, इसको दोबारा बनाया।
ठीक है, आप
पर ये
वो वो औरंगजेब फरमान जो बताते हैं लोग, वो तामीर नौ का है।
यकीन हाँ,
इसको बाकायदा ऐसा नहीं है कि मस्जिद बनी उसी उस वक्त है, यानी उसको रिनोवेशन किया, वो फरमान में ये है।
दो चीजें हैं श्वेता जी, ये औरंगजेब से पहले भी कई बार टूटी, यही हाँ, फिर टोडरमल ने बनवाया, फिर उसके बाद विक्रमादित्य ने उसको जीर्णोद्धार किया, अहिल्याबाई होलकर ने किया, और अभी जो कॉरिडोर का उद्घाटन हुआ था उसके साक्षी हम भी थे।
हाँ, तीन दफा तो कम से कम दर्ज है कि टूटी।
मगर एक चीज बहुत क्लियर है, आप तर्क वितर्क दे सकते हैं, बस मैं इतना ही एक शब्द में इस बात को संपन्न करूंगा, विज्ञान चलकर मानता है, आध्यात्म मानकर चलता है। मेरी आस्था तटस्थ है, आप निर्णय अदालत पर छोड़िए। पर हां, जब 500 साल अयोध्या में और तीन सौ तिरपन में, तो और दो साल तीन साल मुझे प्रतीक्षा में कोई आपत्ति नहीं, मगर मगर मुझे let me complete.
स्वामी जी, मुझे बड़ा आश्चर्य है आपकी बात पे। जब supreme court ने उस आपके 400 साल की तपस्या को नकार दिया कि मंदिर तोड़कर मस्जिद नहीं बनी, आप आज भी उसको आस्था कहते हैं, आज भी उसको आस्था कहते हैं।
दादा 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 सुनिए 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 दादा, रशीदी साहब, रशीदी साहब।
वो आस्था नहीं हो सकती जिसको हमारे देश का कानून, हमारा supreme court उसको नकार रहा है।
चलिए देखिए, नहीं आ, स्वामी दीपांकर, आपने अपनी बात सुंदरता से रख दी, आस्था की बात को जोड़कर आपने अपनी बात को रख दिया कि आपको केवल जो कोर्ट बोलेगा तथ्यात्मक चीज।
तथ्यात्मक,
चलिए, मुद्दा यहां पर यह है कि दोनों तरफ की बात आपने सुन ली कि आखिर अगर वजूखाने में शिवलिंग मिला है या नहीं मिला है। मुझे लगता है हर आदमी का मन अपने अपने तर्क भी गढ़ रहा होगा, लेकिन यहां पर हम तर्क ही पेश करने का प्रयास आपको सामने कर रहे थे।
बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, आप दोनों का इस चर्चा में जुड़ने के लिए।